हर कोई ये चाहता है कि हमारे बाल तेज़ी से लंबे हो जाएं बस, लेकिन जो जिनके बाल लंबे हैं उनके पीछे क्या मेहनत है वो कोई नहीं देखता। तो यहाँ पर आज मैं आपके लिए बहुत अमेजिंग, बहुत शानदार, ये समझ लो कि बहुत समर स्पेशल ये हेयर मास्क लेकर आई हूँ जो बालों को बहुत अच्छे से ट्रीट करेगा और आपके बाल कितने भी डैमेज हो रहे हैं, बाल कितने भी बीच बीच से टूट रहे हैं या रफ़ हैं या ड्राई हैं या फ्रेजी हैं या बालों की लंबाई नहीं बढ़ रही है, बाल लंबे बिल्कुल नहीं हो रहे, घने नहीं हो रहे, रीग्रोथ नहीं हो रही, मतलब सभी प्रॉब्लम के लिए आज का हेयर मास्क है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत सारे टिप्स मैं आगे बताऊंगी, ठीक है।
सो गाइज, हम लोग अब बनाने जा रहे हैं हमारा हेयर मास्क, जो समर स्पेशल हेयर मास्क है, because of की ड्राई हेयर के लिए बहुत अच्छा है। जिनके भी मैनेजेबल बाल नहीं हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं, बहुत फ्रेजी हो रहे हैं, ये समझ लीजिए बीच बीच से ब्रेकेज हो रहा है, बहुत ज़्यादा बाल टूट रहे हैं, तो उस वक्त आपको क्या करना है, ये हेयर मास्क अपने बालों में अप्लाई करना है। सिर्फ एक एप्लीकेशन में ही आपको इसके रिजल्ट जो है वो विजिबल रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपको इसमें चाहिए एक बनाना, ओके, एंड इसको इस तरह से आप इसमें डाल लें, ओके। एंड इसके बाद में सेकंड जो चीज़ है वो हम लेंगे कर्ड, यानी कि ये दही, और ये घर का जमा हुआ दही है, बहुत शानदार आपको इसके रिजल्ट मिलने वाले हैं। इसका हम इसमें 2 चम्मच डाल देंगे, ओके। ये हमारे बालों को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करेगा, बालों के सारा ड्राइनेस दूर करेगा और इसके साथ में बाल जो हैं बहुत ज़्यादा सिल्की सॉफ्ट रहेंगे और बालों में जो टेक्सचर है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा लगेगा जैसे आपने पार्लर से कोई ट्रीटमेंट करवाया है, केराटिन ट्रीटमेंट। मार्केट में आप पार्लर जाकर हज़ारों रुपए लोग खर्च करते हैं और उससे बाल होते कुछ नहीं बल्कि और ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं और रफ हो जाते हैं, है ना। तो आप लोग घर का ये ट्रीटमेंट करिए, इससे आपके बालों की ग्रोथ भी होती है और बाल लंबे घने मजबूत होते हैं। इससे जो दही होता है ये बालों को काला बनाता है, कंडीशनर का काम करता है और बाल जो है वो काफ़ी थिकनेस में आते हैं इससे, ओके। बनाना भी बालों के लिए बहुत अच्छा है, बालों को स्मूथनिंग लेकर आता है, कंडीशनर का काम करता है, बालों में सिल्की सॉफ्टनेस लाता है और बालों की मजबूती के लिए बहुत अच्छा है। तो सिर्फ आपको ये 2 इंग्रेडिएंट इसमें लेने हैं और दोनों को अच्छे से हम ग्राइंड करके इसको अच्छा एक पेस्ट रेडी करते हैं जल्दी से। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना स्मूथ ये हेयर पैक रेडी हुआ है। इसमें अगर बनाना के आपको लम्स नज़र आए तो आप इसमें एक चीज़ और कर सकते हैं, इसको आप एक किसी भी कॉटन के कपड़े में डाल के छान सकते हैं। बट ये देखिए कितना ज़्यादा स्मूथ बना है, बिल्कुल भी इसमें किसी तरह का कोई भी लम्स नहीं है। तो हम इसे डायरेक्ट अब अपने बालों में अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। अब बालों में अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है वो मैं आपको अब बता देती हूँ। ये देखिए इस तरह से आप बनाइए, ये बहुत अच्छा हेयर मास्क है। वीक में 2 से 3 बार, कम से कम 2 to 3 times आप इसे अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसके रिज़ल्ट ऑसम रिज़ल्ट हैं। चलिए अब हम जल्दी से इसको अप्लाई करते हैं। ओके, इसमें हम एक इंग्रेडिएंट और ऐड करने वाले हैं गाइस, ये है कैस्टर ऑयल। ओके, सो थोड़ा सा हम कैस्टर ऑयल इसमें 1 चम्मच कैस्टर ऑयल इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए, इससे इसकी गुडनेस है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगी। ये देखिए।
सो गाइज़, आप लोगों ने देख लिया है इसका पूरा किस तरह से इसको रेडी करना है। अब हमें इसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने बालों को टेंगल फ्री कर लें। बालों में जितने भी उलझे हैं सभी उलझे आपको पहले निकाल लेने हैं। अब एक चीज़ याद रखिए, अगर आपको ऑयल लगा हुआ है बालों में तो भी आप इस हेयर मास्क को लगा सकते हैं, ऑयल नहीं है तब भी लगा सकते हैं, ठीक है। दोनों ही कंडीशन में ये हेयर मास्क लग सकता है। अब बात कर लेते हैं, सबसे पहले बालों को टेंगल फ्री करिए। आपके बालों में अगर उलझे हैं ना तो आप लोगों को क्या करना है कि बालों से पहले उलझे को निकालना है, यानी अपने हाथों से ही बालों को दूर दूर करना है और उसके बाद में हाथों से ही बालों के उलझे जो होते हैं टेंगल्स, उनको आपको हटाना है। और आपके बाल एकदम से ये समझ लो कि जो उलझे बालों में आप जब कंघा करोगे ना तो बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, झड़ते हैं। लेकिन अगर हाथों से आप पहले उन्हें सुलझा लेंगे, उसके बाद में कॉम्बो यूज़ करेंगे तो उससे आपके बाल है वो ज़्यादा नहीं टूटेंगे, ठीक है। यहाँ पर मेरे बालों में भी काफ़ी उलझे हो गए थे क्योंकि मैंने 2 दिन कंघा नहीं डाला सिर में। कई बार ये होता है ना कि हम इतने बिज़ी होते हैं कि हमें कंघा सिर में डालना याद ही नहीं आता, तो मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मैं इतनी बिज़ी थी कि मैंने सिर में कंघा ही नहीं डाला, तो उसकी वजह से जो उलझे होते हैं वो हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, पहले अपने बालों को सुलझाना है। जब भी बालों में कुछ भी लगाएंगे उससे पहले बालों को टेंगल फ्री ज़रूर करेंगे। ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट बालों में वो चीज़ लगा ली, उससे क्या होता है कि जब आप वो लगाओगे फिर उसको धोगे तो और उलझे हो जाएंगे, पहले से बालों में टेंगल्स ऑलरेडी थे, तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, है ना। तो इस तरह से फिर आप देखिए मेरा Hairfall कितना हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ है, 3 4 5 बाल ही निकले हैं, ज़्यादा नहीं निकले, ठीक है। तो आपको भी ऐसे ही करना है। और यहाँ पर मैंने बालों को हल्का सा थू थू करके और फिर डाला है, तो आप लोग भी ऐसे ही करें, बालों को ऐसे ही नहीं फेंकना चाहिए इधर उधर, बालों को झूठा करके फिर ही गिराएं, ठीक है। इसके बाद में बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो है, अब हम बालों में अच्छे से इस मास्क को लगाएंगे जो मैंने रेडी किया है। और ये इतना स्मूथ मास्क बनाता है, इससे आपके बाल कितने भी रफ होंगे ना तो भी बाल आपके बहुत बहुत अच्छे हो जाएंगे इससे। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना, और एक बार नहीं, वीक में 3 बार इस मास्क को लगाइए। कितने भी ख़राब बाल हैं, कितने भी डैमेज हैं, आपने सालों से बालों की केयर नहीं की है ना, आप इसको सिर्फ 3 बार एक वीक लगा लो, आपके बाल एक वीक में ही एकदम से हेल्दी हो जाएंगे और बालों से सारा टेंगल्स जो है वो सब निकल जाएगा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना। और जब हम लगाते हैं, लगाते लगाते भी हमारे बाल उलझ जाते हैं, है ना। अगर लंबे बाल हैं तो उलझते ही हैं, तो उनको क्या करिए, हाथों हाथ हाथों से ही टेंगल्स फ्री करते रहिए और फिर आप मास्क को लगाते रहिए। तो ये बहुत अच्छा हेयर मास्क है, इससे बालों की बहुत तेज़ी से ग्रोथ भी होगी, बाल फास्ट लंबे भी होंगे और आपके बालों की हर एक प्रॉब्लम जो है ना वो भी दूर होगी। दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम है तब भी दूर होगी। आपको एंड से ज़्यादा लगाना है इसको, है ना, एंड्स को छोड़ना नहीं है, ऊपर स्कल्प से लेके और लास्ट एंड तक आपको इसको अच्छे से मास्क को लगाना है। सो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं इस पर अच्छे से बालों में अच्छे से लगा रही हूँ सब जगह, और इसको आप लोग ज़रूर लगाएं, टीनेजर बड़े छोटे सब लोग लगा सकते हैं, ठीक है। कोई भी ऐसा नहीं है जिसको नहीं लगाना है, सब लोग इसे लगा सकते हैं। होम रेमेडी है, घर की बनी हुई है, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी देगी, ठीक है। इसके साथ में अब बात कर लेते हैं हमारे हेयर ऑयल के बारे में। आप यहाँ साइड में देख ही रहे हैं, ये hair oil Chish Beauty hair oil और Chish Beauty हेयर शैम्पू है। अगर आपने अभी तक नहीं ख़रीदा है तो आप लोग ज़रूर ख़रीद लें, क्योंकि इसके रिज़ल्ट आप लोगों को बहुत शानदार मिलेंगे। आपने मार्केट के ऑयल और शैम्पू बहुत लगाए होंगे, अभी तक आप वही लगाते आ रहे हो, लेकिन क्या हाल है, बाल ख़राब हो रहे हैं, है ना। कुछ भी फ़र्क क्या है ये बताइए, फ़र्क कुछ नहीं है, बाल कंटिन्यू ख़राब हो रहे हैं क्योंकि उनमें केमिकल होता है। इतना केमिकल डाल देता है ना वो कि आप ये समझ लो कि बाल पूरे ही लोगों के जा रहे हैं, मतलब लोग गंजे होते जा रहे हैं, इतनी कंडीशन ये आ गई है। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें देखते हुए इन सब को, ये जो चीज़ें हैं ना केमिकल वाली, ये इसको मैं आप लोगों से दूर रखना चाहती हूँ, इसलिए मैंने अपना Chish Beauty oil और शैम्पू खुद ने रेडी किया है, है ना। मार्केट से मैंने रेडी नहीं करवाया है, मैंने खुद ने इतनी मेहनत क्यों करती हूँ मैं, सिर्फ आप लोगों को प्योर चीज़ देने के लिए, वरना मार्केट में तो यार इतना केमिकल के प्रोडक्ट पड़े हैं, है ना, वो अगर हम लगाएंगे तो हमारे बाल कहाँ अच्छे रहेंगे, फिर तो ख़राब ही होने हैं ना। तो यहाँ पर ऑयल और शैम्पू मैंने खुद ने रेडी किया है जिससे कि आप लोगों को फ़ायदा मिल सके। तो ये बहुत सारे जड़ी बूटियों से, बहुत सारे हर्ब्स, बहुत सारे ऑयल और भी इतनी सारी चीज़ों से मिलके ये बना है ना कि आप लोग सोच भी नहीं सकते इसमें क्या क्या होगा। तो आप लोग इसको ऑयल को और शैम्पू को ज़रूर से यूज़ करिए, इसके रिज़ल्ट सुपर डुपर अमेजिंग है। हर बंदा एक बार आकर लेता है, उसके बाद में ये समझ लो 10 बार लेना है तो 10 बार वो ऑयल और शैम्पू लेता है, है ना। तो आप लोग ले सकते हैं। ऑयल का प्राइस 799 है, शैम्पू का प्राइस 699 है और 80 रुपीज़ शिपिंग चार्ज है। टोटल 1578 यानी 1578 रुपीज़ इसका प्राइस रहेगा दोनों बॉटल का। 250 ml की बॉटल रहेगी। तो एक बार यूज़ करिए और आप एक बार यूज़ करेंगे आपके बालों की सारी ही प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आप इस ऑयल और शैम्पू को कभी नहीं छोड़ेंगे, इतना अच्छे रिजल्ट हैं इसके, ठीक है। प्योर चीज़ और आपको बाल भी बचे रहेंगे। सो ये ऑयल के बारे में बता दिया, तो जल्दी से ऑयल ख़रीद लें, ऑयल और शैम्पू, ताकि इसकी टेंशन आपकी दूर हो जाए। फिर आपको यही यूज़ करना है। इसके अलावा आप लोगों को DIY लगाते रहना है और DIY लगाएंगे तो बाल और तेज़ी से फास्ट ग्रोथ होंगे। जो लोग नहीं कर सकते DIY वो सिर्फ ऑयल और शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने पूरे बालों में एक साइड में तो लगा लिया है, अब मैं सेकंड साइड है यहाँ पर भी बालों में अच्छे से लगा रही हूँ, ठीक है। तो आपको पूरा ऊपर से नीचे तक के सभी बालों को कवर करना है।
सो गाइज़, अभी वीडियो रोज़ जारी है चैनल पे, 7 to 8 PM every day video मिल जाएगी। नोटिफिकेशन अगर नहीं भी आता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप चैनल पे जाके देख लीजिए और इनको ज़रूर से करिए। मैं आपको एक एक एप्लीकेशन बताती हूँ, पूरी रेमेडीज़ बता रही हूँ और मैं खुद ये करती हूँ तभी तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि मुझे रिज़ल्ट इन सबके पता है कि कौन कौन सी क्या क्या रेमेडीज़ के क्या रिज़ल्ट होते हैं और आपके बाल कितनी तेज़ी से ग्रोथ में आ सकते हैं। बस आप लोग मेरे कहने के हिसाब से चलते रहिए, करते रहिए, तो आपके बालों का बिल्कुल ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा और बिल्कुल आप जैसे चाहते हो वैसे ही बाल हो जाएंगे। ठीक है, चलिए एक लाइक कर दीजिए इतने सारे टिप्स और इतनी अच्छी अच्छी बातें बताने के लिए एक लाइक तो बनता है ना, तो जल्दी से लाइक करिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं आपसे मिलती हूँ कल की वीडियो में। खूब हेल्दी खाइए और मज़े।